A metal wire is bent in a circle of radius 10 cm. It is given a charge of 200 micro-culum, a charge of 200 micro-culum, which spreads on it uniformly. ठीक है ना? Calculate the electric potential at its center. तेखिये, अगर आपको एक metallic wire भी लेगा, एंड आप उसको bent कर देंगे, इन a circle, देन वो रिंग बन्याएगा ना? ना नहीं समझ देंगे हूँ. लोड़ देखो, मेरे पास एक wire है, ठीक है? मैंने इसको bend करके क्या करना है? ना bend करके मेरे को ये circle बना दरा है. तो ये मेरा क्या बनेगा? रिंग बनेगा, ना? हाँ कि ना? ये एक ring बनेगा मेरा. तो हमने ये पढ़ा, हमने ये पढ़ा ring के लिए, कि अगर मेरे पास एक ring होगा, ध्यान से समझेगा. हमने ये formula बताया, derivation तो हमें चाहिए नहीं. ठीक है ना? हमें ये formula बताया गया, कि अगर potential of a ring, at any point on the axis of the ring. मतलब, ये मेरा अगर center है, center से x distance में, let ये m point है, जो की axis पे है. ठीक है ना? जहां से समझेगा. मतलब कुछ ऐसा है ने बाई, ये मेरा let ring है, ठीक है? ये मेरा ring है, ये जो line है, जो center को पास करके इसको perpendicular होता है, ये जो line है, ये मेरा क्या होता है, axis होता है, axis of the circle, circular ring. अब ये axis का 8 point, जो की center से x distance में, center से कितना distance में है? x distance में है, ठीक है ना? तो उसके लिए formula क्या है, electric potential due to this ring, अगर इसमें charge q distribute हुआ होगा uniformly, then at a distance x from the center of the ring, on the axis of the ring. then उसका potential क्या होता है, potential at the point M, ठीक है, ये मेरा ring है, ठीक है, डीस्क नहीं है, डीस्क होगा तो उसके लिए हमने अलग formula बताया, ठीक है, ठीक है, तो ये मेरा, potential at the point M कितना होता है, 1 by 4 by epsilon not, q by r square plus x square का root over, जहां पे r क्या है मेरा, radius of the ring, समझे हो, radius of the ring, अगर आपको center पे निकालना होगा, center पे, center O पे निकालना होगा, then ये x क्या हो जाएगा, 0 हो जाएगा, हांगी ना, so at center of the circular ring, ध्यान से समझे है, ये क्या है formula, potential due to this ring, having a uniform charge distribution, of amount q charge, हांगी ना, at any point, on the axis of the ring, समझे है ना, which is x distance away from the center of the ring, बाँ समझे है, ये मेरा formula potential, at any point on the axis of the ring, which is x distance away from the center of the ring, बट अगर आपको center पे निकालना होगा, potential, at center, at center, potential at center, potential at center, of the ring, उसके लिए आप क्या करेंगे, x equal to 0 ले लेंगे, इसी formula, मैं और कुछ नहीं करता है, ठीक है, तो ये क्या हो जाएगा ना, center में कितना, v o equals to, 1 by 4 pi epsilon not, q by, ये x का 0 हो जाएगा, तो r square का root of r, ठीक है ना, तो simple सा आपको formula मिल गया, रिंग के लिए आप इतना याद रख लेंगे, ठीक है ना, तो आप बताईए, इसी question, खुम सॉल करते है, यहाँ पर radius कितना दिया है मेरे को, ना 10 cm दिया है, तो ये मेरा 0.1 meter हो जाएगा, दिन चार्ज कितना दिया है, 200 micro coulum, तो 200 into 10 का पावर माइनर 6 coulum, तो देखो, इसीज़ रेडियस, इसीज़ चार्ज अमाउंट अप चार्ज, इसीज़ इस्टीबूटेट उनीफोर्मली, प्रेड उनीफोर्मली, तो इसीज़ पोटेंशियल एटीट सेंटर, ये एक्सिस का फामूला, ये सेंटर का फामूला, तो डाल दीचे ये बना फामूला, तो वेलोसिट बोला, पोटेंशियल, क्या हो जाएगा, ना सेंटर में, पोटेंशियल इंटर सेंटर, वन बई, फोर फाई एपसाईल और नॉट क्यूब बई, हांकि ना, तो ये 9 इंटर इंटु 10 का पावर 9 हो गया, समझे ओरे भाई, तो ये मेरा चार्स कितना दिया है, टू हने इंटर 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 का पावर माइनस 6, दिवाइड बाई, ये 10 सेंटिमेटर दिया था, तो 10 इंटर इंटर अपावर मैनस 2, तो वही एक ही बात है बैए 0.1 मिटर और यहां पर इसे लिख रहा हूं और मुझे इजए होगा मैं देखो यह काटने के लिए ठीक है तो यह देखो यह 10 कट गया तो यह मेरा माइनस 2 हो जाएगा तो यह माइनस 4 यह माइनस 4 इसके साथ कटेगा तो यह 5 हां की नहीं कट गया तो यह एक जिरो है इसके साथ मिलेगा तो 6 हो जाएगा ठीक है 6 हो जाएगा अब यहां पर क्या बचा सिप्यर 2 बचा तो 9 2 जा इतना ना 18 इन्टू 10 का पावर 6 वोल्ट इस इस पोटेंशियल आप उसी फॉर्मूला को याद रखेंगे ठीक है